हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार और स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज Dhiman rajesh dhiman में। फ्रेंड्स, आज हम रिलेशन एंड फंक्शन में स्टडी करेंगे ordered pair. Ordered pair क्या चीज है? So what is ordered pair? It is a pair of elements. किसी सेट के दो एलिमेंट को ऐसे ब्रैकेट में रखा जाता है और एक कोमा से सेपरेट किया जाता है, तो उनको हम बोलते हैं ordered pair. In which position of each element is consider. जो पहले ये, ये पहले नंबर पे लिखा गया है तो इसको बोलेंगे फर्स्ट एलिमेंट, ये दूसरे पे लिखा गया है तो इसको बोलेंगे second element. In any order pair A B, A is called first component या element and B is called second component या एलिमेंट। देखिए ए बी order pair जैसे नाम से ही पता लग रहा है ऑर्डर में, ऑर्डर का मतलब है पोजीशन में। जैसे ये पहले नंबर का एलिमेंट होगा, ये दूसरे का होगा। अगर हम बी ए रख दें तो बी पहले पे आ जाएगा, ए दूसरे पे चला जाएगा, तो इसको बोलेंगे हम order pair. जैसे इसका एग्जाम्पल हम चेक करते हैं, एक थ्री फोर, ये order pair आ गया। एक एग्जाम्पल और लिखता हूं मैं, माइनस फोर फाइव, तो यहां पर फर्स्ट एलिमेंट थ्री है, यहां पर फर्स्ट सेकंड एलिमेंट फोर है, यहां फर्स्ट एलिमेंट माइनस फोर है, यहां सेकंड एलिमेंट फाइव है। तो ये है एग्जाम्पल ऑफ order pair. आगे है equality of an ordered pair. दो order pair कब इक्वल होंगे? दो order pair इक्वल तब होंगे जब उन दोनों के फर्स्ट एलिमेंट्स आपस में इक्वल होंगे एंड सेकंड एलिमेंट्स आपस में इक्वल होंगे। मतलब है two ordered pairs A B and C D, यहां पर ये पहला order pair है, ये दूसरा है, are said to be equal if and only if. इसको हम पढ़ते हैं इफ एंड ओनली इफ। ये नोटेशन है if and only if. A is equal to C and B is equal to D. मतलब क्या हुआ, जो पहले नंबर का ऐसे नंबर होगा वो पहले के बराबर होगा और जो दूसरे नंबर पे लिखा गया है वो दूसरे के बराबर होना चाहिए, तब हम उन दोनों order pair को बोलेंगे दे आर इक्वल। यहां पर पहले पे ए है, यहां पहले पे सी है, तो ए और सी बराबर होंगे एंड दूसरी कंडीशन भी होल्ड गुड होनी चाहिए। और जो दूसरे नंबर पे है, जैसे यहां पर बी है, यहां पर डी है, तो बी और डी आपस में बराबर होने चाहिए। अब हम कुछ क्वेश्चंस करेंगे equality of an ordered pair के ऊपर। हमारा क्वेश्चन है find x and y if ordered pair two x x plus y is equal to six two. तो सबसे पहले हम इस क्वेश्चन को करते हैं। यहां पर लिखा है two x comma x plus y, मतलब ये एक order pair है और ये बराबर होगा किसी दूसरे order pair के बराबर। तो एक्स और वाई की वैल्यू कैसे निकलेगी? सो हम क्या लिखेंगे, by the condition of equality of ordered pairs.
ये दो order pair इक्वल तब होंगे जब यहाँ पर देखिए टू एक्स सिक्स के बराबर होगा, two x will be equal to six and दूसरी कंडीशन भी होल्ड गुड होनी चाहिए, एक्स प्लस वाई ये बराबर होना चाहिए टू के बराबर। देखिए यहाँ पर ये दूसरे नंबर पे है, इसी को ही हम ऑर्डर्ड बोलते हैं, मतलब पहले वाला पहले के बराबर, दूसरे वाला दूसरे के बराबर। तो यहाँ से हमें x की वैल्यू कितनी मिलेगी, थ्री। हम दो से भाग दे देंगे तो x की वैल्यू आ गई थ्री। अब वो थ्री हम यहाँ पर पुट कर देंगे तो हमें मिलेगा three plus y is equal to two और y की वैल्यू आ गई two minus three which is equal to minus one. तो x आ गया हमारे पास थ्री और y हो गया माइनस वन। अब हम सेकंड क्वेश्चन करेंगे, x over three plus one y minus two over three is equal to, ये order pair है five over three and one over three के बराबर। सो, वही कंडीशन लगाएंगे हम, ये दोनों इक्वल तभी हो सकते हैं जब इनके order pair में रिस्पेक्टिव एलिमेंट इक्वल होंगे, मतलब पहला एलिमेंट पहले के बराबर, दूसरा एलिमेंट दूसरे के बराबर। X over three plus one ये बराबर होगा फाइव ओवर थ्री के बराबर और y minus two over three ये बराबर होगा वन बाई थ्री के। अब यहाँ से हम x की वैल्यू निकालेंगे, यहाँ से y की वैल्यू निकालेंगे। तो x की वैल्यू कैसे आएगी, इस वन को हम दूसरी तरफ शिफ्ट कर देंगे, हमें मिलेगा x over three is equal to y is equal to five over three minus one. तो यहाँ से मिलेगा ये थ्री, देखिए एलसीएम ले लेंगे हम तो फाइव माइनस थ्री और यहाँ से आएगा टू ओवर थ्री, यहाँ भी थ्री है यहाँ भी थ्री है, ये थ्री थ्री खत्म हो गया, x की वैल्यू आ गई टू। इसी तरह से यहाँ पर y की वैल्यू निकालेंगे तो हम क्या करेंगे, डायरेक्ट ही तीन से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, थ्री वाई माइनस टू, क्योंकि जब थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये थ्री कैंसिल हो जाएगा, इक्वल टू वन, क्योंकि जब यहाँ थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये थ्री भी कैंसिल हो जाएगा, और three y is equal to ये माइनस इस साइड चला जाएगा तो ये प्लस टू हो जाएगा, और वन प्लस टू थ्री के बराबर, और फिर ये वन वन रह जाएगा यहाँ पर, जब थ्री से डिवाइड करेंगे तो y की वैल्यू वन रहेगी। इसका मतलब हुआ x to y one, ये इसका आंसर आ गया। अब ये क्वेश्चन मैं आपके लिए एक्सरसाइज छोड़ रहा हूँ, इसमें आपने x ओवर फोर जीरो के बराबर रखना है, वहाँ से x की वैल्यू निकालनी है, और फिर जो दूसरी इक्वेशन बनेगी आपकी x minus two y six plus y के बराबर, वहाँ पुट कर देनी है, वहाँ से y की वैल्यू निकल आएगी। अब हम इस फोर्थ क्वेश्चन को करते हैं, तो यहाँ क्या होगा, two x plus y respective element बराबर होंगे and x minus y three के बराबर। अब इन दोनों को हमने सोल्व करना है, तो देखिए इन दोनों को सोल्व करना हम सीख चुके हैं अपनी पिछली क्लास में।
क्योंकि यहाँ दोनों के कोफिशिएंट बराबर हैं। Y का यहाँ पर वन है, यहाँ माइनस वन है, तो जब दोनों को ऐड कर देंगे तो हमें मिलेगा two x plus x three x equal to eight plus three eleven, और x की वैल्यू आ गई इलेवन ओवर थ्री। अब ये वैल्यू x की इलेवन ओवर थ्री हम पुट कर देंगे यहाँ पर इक्वेशन नंबर वन में। So putting x in one, तो वन क्या है, two x plus y is equal to eight, two into eleven over three plus y is equal to eight. और फिर देखिए यहाँ थ्री से हम मल्टीप्लाई कर देंगे, जब थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे हर टर्म को तो यहाँ पर थ्री से मल्टीप्लाई हो जाएगा और इस एट को भी थ्री से मल्टीप्लाई हो जाएगा, ये थ्री थ्री खत्म हो जाएगा, यहाँ से मिलेगा हमें twenty two plus three y और यहाँ से मिलेगा ट्वेंटी फोर। अब ये ट्वेंटी टू यहाँ शिफ्ट हो जाएगा तो थ्री वाई की वैल्यू मिलेगी हमें twenty four minus twenty two, two के बराबर, वाई की वैल्यू हो जाएगी टू ओवर थ्री और ये हमारा आंसर आ जाएगा। x की वैल्यू है इलेवन ओवर थ्री, वाई की वैल्यू टू ओवर थ्री। अब अगर आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा तो एक क्वेश्चन और है आपके लिए एक्सरसाइज का, इसका आपने सॉल्यूशन निकालना है और आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। तो ये थी आज की वीडियो जिसमें हमने order pair के बारे में और equality of ordered pair के बारे में स्टडी किया। मुझे पूरी उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। आप इस वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरह maths के ऊपर वीडियो देखने के लिए। धन्यवाद।